viklang pension योजना 2022, विकलांग पेंशन ऑनलाइन आवेदन State Wise List. तो केंद्र सरकार द्वारा विकलांग पेंशन योजना का शुभारंभ किया गया था और इस योजना के माध्यम से देश के विकलांग नागरिकों को प्रति माह pension प्रदान किया जाता है। दो सौ रुपये मिनिमम है और चार सौ रुपये प्रति माह सरकार की तरफ से मिलता है विकलांग लोगों को। विकलांग पेंशन योजना के लाभ, इसके क्या क्या लाभ हैं? पहला है, इस योजना के माध्यम से देश के विकलांग नागरिकों को प्रति माह pension प्रदान किया जाता है। हर महीने सरकार की तरफ से pension मिलता है। दूसरा है, केंद्र सरकार द्वारा दो सौ रुपये प्रति माह पर व्यक्ति का योगदान किया जाता है एवं राज्य सरकार शेष राशि प्रदान करती है। दो सौ रुपये तो केंद्र सरकार देती है और बाकी का पैसा आपको राज्य सरकार द्वारा मिलता है। तीसरा, इस योजना के अंतर्गत pension प्रदान करने की न्यूनतम चार सौ रुपया प्रति माह है, न्यूनतम सबसे कम से कम चार सौ रुपया, और है अधिकतम राज्य द्वारा राज्य द्वारा राज्य सरकार द्वारा पाँच सौ रुपये प्रति माह की pension लाभार्थी को प्रदान की जाती है। महत्वपूर्ण दस्तावेज, इसके क्या क्या दस्तावेज हैं अगर आप इसको online भरने जाते हैं तो आधार कार्ड, बैंक पासबुक की छाया प्रति, डोमिसाइल सर्टिफिकेट, डिसेबिलिटी सर्टिफिकेट, अगर आपको कहीं भी बॉडी में कहीं भी डिसेबिलिटी है तो उसका सर्टिफिकेट, पासपोर्ट साइज फोटोग्राफ, आय प्रमाण पत्र, निवास प्रमाण पत्र, जन्म प्रमाण पत्र, photo identification proof, voter ID card की छाया प्रति और बीपीएल कार्ड की छाया प्रति। तो इसको online भरने के लिए आप इसके ऑफिशियल वेबसाइट पे चले जाइए, S S P Y dot U P dot G O V dot in. इसका ऑफिशियल वेबसाइट पे जाने के बाद आपका ऐसा होम पेज खुल जाएगा। होम पेज खुलने के बाद आपको जो यहाँ पे दिव्यांग एवं जो लिखा हुआ दिखाई दे रहा है, इस पे आपको क्लिक कर देना है। इस पे क्लिक करने के बाद ऑनलाइन आवेदन करे पे क्लिक कर देना। आवेदन करे पे क्लिक करिएगा तो आपका नेक्स्ट पेज जो है यहाँ पे फॉर्म खुल जाएगा, दिव्यांग सशक्तिकरण विभाग द्वारा संचालित दिव्यांग। तो आपका यहाँ पे फॉर्म खुल गया। यहाँ पे देखिए आपसे क्या क्या मांगा गया है। यहाँ से डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट कर लीजिए, नि, निवास में यहाँ नगरिया या ग्रामीण में रहते हैं वहाँ सेलेक्ट कर लीजिए, तहसील, जन्मतिथि, जेंडर, आवेदक का नाम, यहाँ पे पिता या पति का नाम, कैटेगरी यहाँ सेलेक्ट कर लीजिए, अपना पूरा एड्रेस दे दीजिए जहाँ अभी रहते हैं वहाँ का, मोबाइल नंबर और फिर से यहाँ पे सेम मोबाइल नंबर कंफर्म कर दीजिए। फिर आपसे यहाँ पे बैंक का विवरण मांगा है तो बैंक का नाम यहाँ सेलेक्ट कर लीजिए, आपका कौन सा बैंक है, कौन सा बैंक में खाता खुला हुआ है, बैंक शाखा नेम, आपका बैंक कहाँ पे है, ब्रांच, अकाउंट नंबर, खाता संख्या यहाँ पे, खाता नंबर यहाँ देने के बाद फिर से कंफर्म कर दीजिए यहाँ डाल के, फिर यहाँ I F S C code डाल दीजिए। फिर आपसे यहाँ पे आय का विवरण मांगा है, आय आप कितना कमाते हैं, तो इनकम एप्लीकेशन नंबर यहाँ पे और यहाँ पे इनकम सर्टिफिकेट नंबर डालना है। फिर आपसे यहाँ पे दिव्यांगता का विवरण मांगा है, आपका कहाँ पे डिसेबिलिटी है बॉडी में, उस चीज़ का सर्टिफिकेट यहाँ पे देना है। डिसेबिलिटी टाइप आप चुन लीजिए कि आपका बॉडी में यहाँ सेलेक्ट करने का ऑप्शन है तो वहाँ से चुन लीजिएगा। यहाँ डिसेबिलिटी परसेंटेज यहाँ पे बताना है। यहाँ डिसेबिलिटी सर्टिफिकेट नंबर, अगर आप सर्टिफिकेट बनाएं तो वहाँ का नंबर यहाँ भरना। क्या यूनिक दिव्यांग आईडी यूडीआईडी कार्ड उपलब्ध है, हाँ या ना, तो यहाँ टिक कर दीजिए। और यहाँ disability certificate issue date, issue कब करवाएंगे, तो वो भरने के बाद यहाँ पे है दस्तावेज डॉक्यूमेंट अपलोड करें, तो आपको क्या क्या डॉक्यूमेंट अपलोड करना है। यहाँ है upload passport size colour photo, आपको कलर फोटोग्राफ डालना है यहाँ पे। यहाँ पे चूज़ फाइल करके आप डाल सकते हैं। और यहाँ साइज दिया हुआ है बीस के बी से ज़्यादा बड़ा फ़ोटो साइज नहीं होना चाहिए। और फॉर्मेट भी दिया हुआ है जे पी जी या फिर जे पी ई जी फॉर्मेट में आपका फ़ोटो होना चाहिए, पी एन जी फॉर्मेट में नहीं। यहाँ पे दिया हुआ है अपलोड जन्म तिथि आयु, मतलब अपना जन्म प्रमाण पत्र जो है सर्टिफिकेट आपको यहाँ पे चूज़ चूज़ फाइल जो है यहाँ पे डाल देना है। और 200 के बी से ज़्यादा साइज़ का नहीं होना चाहिए। और जो भी आपका डिसेबिलिटी है उस वो सर्टिफिकेट जो है यहाँ पे डाल देना है। यहाँ डालने के बाद आप नीचे जो सबमिट का ये जो कैप्चा दिया हुआ है उससे पहले यहाँ पे टिक कर दीजिए। टिक करने के बाद ये जो कैप्चा दिया हुआ है इस कैप्चा को यहाँ भर दीजिए। इसको भरने के बाद जो सबमिट का ऑप्शन है यहाँ पे सबमिट पे क्लिक कर दीजिए। सबमिट पे क्लिक करने के बाद आपका सारा प्रोसेस पूरा हो जाएगा। और अगर आपको अपने लिस्ट में चेक करना है कुछ तो उसके लिए आप होम पेज पे चले जाइए। जैसे pension सूची चेक करना है तो होम पेज पे चले जाइए। होम पेज में जाने के बाद यहाँ जो है pension सूची 2021-22 इस पर क्लिक कर देना है। इस पर क्लिक करने के बाद आपका नेक्स्ट पेज जो है ऐसा खुल जाएगा जिसमें वृद्धावस्था pension जनपद वार संरक्षण, तो यहाँ पे आप अपना ज़िला सेलेक्ट कर लीजिए, कौन सा ज़िला है। ज़िला सेलेक्ट करने के बाद नेक्स्ट पेज पे आप तहसील सेलेक्ट कर लीजिए। तहसील सेलेक्ट करने के बाद अपना गांव सेलेक्ट कर लीजिए और वहाँ से जाके आप अपना देख सकते हैं लिस्ट या अपना pension जो है वृद्धावस्था वाला वो देख सकते हैं।